Welcome to shine the world with RG इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10 English प्रोज का chapter 2 Nelson Mandela long walk to freedom का Hindi explanation. तो ये जो चैप्टर वो लिखा है नेल्सन रोहिलाला मंडेला ने। तो इससे पहले हम लोग ने आधे चैप्टर का Hindi explanation पहले वाले वीडियो में देख लिया है। अब इसके बाद का explanation हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो अगर जो आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए ये चैप्टर हम लोग स्टार्ट करते हैं। The policy of apartheid create a deep and lasting wound in my country and my people. तो बता रहे हैं जो रंग भेद की नीति है उसने मेरे देश और मेरे देश के लोगों को कभी ना भरने वाला घाव दिया है। एपेटाइट को कहते हैं रंग भेद। All of us will spend many years if not generation recovering from the that profound hurt. तो बता रहे हैं कि हम सभी को इस घाव को भरने के लिए पीढ़ियाँ नहीं लेकिन कई वर्ष तो लग ही जाएँगे। मतलब कि ये घाव भरने के लिए कई पीढ़ियाँ नहीं लगेंगी लेकिन हाँ कुछ वर्ष लग सकते हैं। But the decades of oppression of and brutality and another another unintended effects and that was that it produced the Oliver Tambos, Booz, the Walter Sisulus, the Chief Luthulis and the Yusuf Dadoos and Bram Fischers, the Robert Sobukwes of our time. तो मतलब पता नहीं मैंने इनके नाम का प्रोनाउंसिएशन सही किया है या गलत, फिर भी चलिए हम लोग देखते हैं इसके क्या होता है। हमारे समय के Oliver Thomson, the Walter Sisulus, the Chief Luthulis, the Yusuf Dadoos, the Bram Fischers, the Robert Sobukwe को पैदा किया है। Men of such extraordinary courage, wisdom and generosity that their like may never be known again. तो क्या बता रहे हैं कि ये लोग विलक्षण साहस, समझदारी और उदारता वाले ऐसे व्यक्ति जिनके शायद, जिनके जैसा शायद ही कभी कोई और जन्मा होगा। Perhaps it requires such depths of oppression of create such highest height of character. तो वो बता रहे हैं कि संभवतः इस तरह के उच्च चरित्र का निर्माण करने के लिए गंभीर उत्पीड़ना की आवश्यकता होती है कि मतलब कि उन्होंने बहुत सारे ऐसे अपने ऊपर अत्याचार सहे हैं जिसके द्वारा इन लोगों का ऐसा चरित्र बन गया है। आगे देखते हैं हम लोग। My country is rich in the minerals, minerals and gems that lie beneath its soil, but I have always known that its greatest wealth it is people wiser and truer than the polished diamonds. तो बता रहे हैं कि मेरा देश, मेरी जो धरती है उसके अंदर बहुत सारे खनिज और अमूल्य पत्थर या पदार्थ पाए जाते हैं, लेकिन मैंने हमेशा यही माना है कि इसकी सबसे मूल्यवान, इसकी सबसे बहुमूल्य संपदा जो है वो इसके नागरिक हैं, जो कि शुद्ध हीरे से भी अधिक शुद्ध और सच्चे हैं। तो इसमें जो ये ऑथर हैं वो ये बता रहे हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग।
It is from these comrades in the struggle that I learn the meaning of courage. तो बता रहे हैं संघर्ष के इन्हीं सिपाहियों से मैंने साहस का अर्थ सीखा है, जिनके नाम हम लोग ने आगे पढ़े थे। Time and again I have seen men and women risk and give their lives of an ideas. समय समय पर बार बार मैंने पुरुष और महिलाओं को एक ऐस एक विचार के लिए अपना जीवन संकट में डालते हुए देखा है और निछावर करते हुए भी देखा है। बल्कि बता रहे हैं कि हमारे freedom के लिए बहुत सारे मैन और वुमेंस ने अपना जो जीवन होता है वो निछावर कर दिया होता है। I have seen men stand up to attack and tortures without breaking, showing and strength and release resilience and that defeat the imagination. तो बताते हैं कि मैंने उन पुरुषों को देखा है जो टूटे बिना हमलों और प्रताड़नाओं को सहते हैं, वे हिम्मत और दुख सहने की शक्ति प्रदर्शित करते हैं। मतलब कि बहुत सारे इन्होंने ऐसे लोग होते हैं जिनको पर बहुत सारे अत्याचार किए जाए फिर भी वो लोग नहीं टूटते हैं, उनके अंदर बहुत सारा करेज होता है। I learned that courage was not absence of fear but the triumph over it. तो बताते हैं कि जो मैंने सीखा है कि साहस का अर्थ क्या होता है। साहस का अर्थ डर का ना होना नहीं होता है, बल्कि इस पर विजय प्राप्त करना होता है। मतलब कि जैसे कि हमें हमारे पास डर नहीं है बिल्कुल, तो हम लोग साहसी नहीं है, लेकिन अगर जो हम लोग डर पे विजय प्राप्त कर लेते हैं, डर पर जीत जाते हैं, तो हम लोग साहसी मानते हैं। उनका ये डेफिनेशन थी साहस की। आगे बढ़ते हैं। The brave man is not he who does not feel afraid but he who conquers that fear. तो वही बता रहे हैं कि ब्रेव इंसान वो नहीं होता है जो डर को फील नहीं करता है, बल्कि वो होता है जो डर पर जीत ले लेता है। No one is born hating another person because of the colour of his skin, on his background और his religion. तो उसमें बता रहा है कि कोई भी इंसान जन्म से दूसरे व्यक्ति के लिए घृणा नहीं होता है, मतलब कि किस चीज़ से घृणा नहीं होता है, किसी चीज़ से, कलर, अपने स्किन के कलर से या फिर उसके बैकग्राउंड से या फिर उसके धर्म से, कोई भी इंसान जन्म से किसी से घृणा नहीं करता है। People must learn to hate. जो पीपल होते हैं उन्हें हेट करना सिखाया जाता है। And if they can learn to hate they can be taught to love. तो बता रहे हैं कि जब तो उन्हें प्रेम, जब उन्हें घृणा करना सिखा सकते हैं तो उन्हें प्रेम करना भी सिखाया जा सकता है। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग। For love, for love come more naturally to the woman heart than it opposite. तो बता रहे होते हैं कि जो क्योंकि प्रेम इसके विपरीत इंसान के हृदय में अधिक स्वाभाविक होता है, मतलब जो घृणा से प्रेम अधिक इंसान में होता है, पहले से ही वो होता है, नेचुरली ही उसके मन में होता है।
Even in the grimmest time in prison when my comrades and I were pushed to our limit, I would see a glimmer of humanity in one of the guard. तो वो बताते हैं कि यहाँ तक कि जब वो सबसे दुखी, दुख भरे समय में जब अब मेरे साथी सिपाही और मैं दर्द सहन कर रहे थे, अंतिम हद तक पहुँच गए थे, तो वहाँ पे मैंने एक सिपाही के अंतर्गत मानवता की एक चमक देखी थी। वो ऐसा बता रहे होते हैं कि जब वो जेल में थे तो जब उन पर प्रताड़ना दी जा रही थी तो उनमें से जब वो लोग बहुत दर्द से काँप रहे थे तब उन्होंने एक सिपाही के उनके अंतर्गत में जो भी सिपाही था उनमें से एक सिपाही के अंतर्गत उन्होंने उसकी चमक देखी थी। किसकी चमक देखी थी? मतलब कि उनके उनके उसके प्रति सहानुभूति की। आगे बढ़ते हैं हम लोग। But it was enough to sorry perhaps just for a second but it was enough to resource me and keep me going. तो बता रहा है लेकिन ये बहुत थोड़ा था, मतलब कि वो जो वो ये एकदम क्षण के लिए, एक क्षण के लिए थी, एक सेकंड के लिए थी, लेकिन यह झलक मुझे आश्वस्त करने और आगे बढ़ने की के लिए प्रेरित करती थी, जो उन्होंने मानवता की वो झलक देखी थी। Man's goodness is a flame that can be hidden but never extinguished. तो बता रहे हैं जो मैन की गुडनेस होती है, जो इंसानों की अच्छाई होती है, वह आग की तरह होती है जो कि छुपाई जा सकती है लेकिन बुझाई नहीं जा सकती है। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हम बाद में कवर करेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं हम लोग। इन द, यहाँ पे क्या बताया गया है, in the in life every man has twin obligation, obligations of his family, to his parents, to his wife and children, and he has no obligation to his people, his community, his country. तो इसमें बताया जा रहा है कि जीवन में प्रत्येक व्यक्ति को दो जिम्मेदारियाँ होती हैं, प्रत्येक व्यक्ति की दो जिम्मेदारियाँ होती हैं। एक जिम्मेदारी अपने परिवार, माता-पिता, पत्नी और बच्चों के प्रति होती है और दूसरी उसके अपने लोगों, अपने समुदाय और अपने देश के प्रति होती है। आगे देखते हैं हम लोग। In a civil and human society, human society each man is able to fulfil those obligations according to his own inclination and abilities. तो बता रहा है कि एक नागरिक और एक मानवीय समाज में प्रत्येक व्यक्ति इन जिम्मेदारियों को अपने स्वभाव और योग्यता के अनुसार पूरा करने में समर्थ होता है। मतलब कि वो अपनी योग्यता के अनुसार इन, इन सारी जिम्मेदारियों को पूरा कर सकता है। आगे बढ़ते हैं। But in a country like South Africa it was almost impossible for a man of my my birth and colour to fulfil both of those obligations. तो बता जो साउथ वो बता रहे हैं कि मुझ जैसे काले रंग वाले व्यक्ति जो कि साउथ अफ्रीका में जन्मे हैं, ये दोनों जिम्मेदारियों को पूरा नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं, ये आगे देखेंगे।
In South Africa, a man of color who attempted to live as a human being was punished and isolated. तो इसमें बताया जा रहा है कि जो साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका में एक अश्वेत व्यक्ति जो एक इंसान की तरह रहने का प्रयत्न करे उसे सज़ा दी जाती है और अलग कर दिया जाता है। मतलब कि जो कि काले व्यक्ति होते हैं उन्हें अलग कर दिया जाता था और एक तरीके की पनिशमेंट भी दी जाती थी एकदम सोसाइटी से अलग रहने की, तो वो उन जिम्मेदारियों को पूरा नहीं कर सकते थे। आगे देखते हैं। In South Africa a man who tried to fulfil fulfil his duty to his people and inevitably repeat from his family and his home and was forced to live a life apart, a twilight existence of secrecy and rebellion. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में एक व्यक्ति जो अपने लोगों के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने का प्रयास करता है उसे उसके परिवार और घर से ज़बरदस्ती दूर कर दिया जाता था और एकांत और विद्रोह की मंद रोशनी के साथ उसे अलग होकर अपने जीवन को जीना, मजबूरी में जीना पड़ता था। तो ये बताया जा रहा है। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग। I did not in the beginning choose to place my people above my family, but in attempting to serve my people, I found that I was prevented from fulfilling my obligation as a son, a brother, a father and a husband. तो वो क्या बता रहे हैं कि आ, मैंने प्रारंभ में मेरे लोगों को अपने परिवार के ऊपर नहीं रखा था, बाकी जो उनके कंट्री के लोग थे उनके लिए वो अपने परिवार से ज़्यादा नहीं थे, लेकिन मेरे लोगों की सेवा करने के प्रयास में मैंने जाना कि एक बेटे, एक भाई, एक पिता और एक पति की जिम्मेदारियों को पूरा करने से रोक दिया गया था। बाकी अगर जो वो कंट्री की सेवा करते थे तो वो अपने फैमिली की सेवा नहीं कर पाते थे और अपनी फैमिली की करते थे तो अपने कंट्री की नहीं कर पाते थे। फिर आगे देखते हैं। I was not born with a hunger to be free. वो बताते हैं कि मैं आज़ाद होने की हंगर से, भूख से नहीं पैदा हुआ था। I was born free, मैं जब पैदा हुआ था मैं एकदम स्वतंत्र था। Free in every way that I could know, हर रास्ते से स्वतंत्र था जो कि मैं जानता था। Free to run in the field near my mother's hut, free to swim in the clear stream that run through my village, free to roast meals under the star and rise the broad back of slow moving bulls. तो वो बता रहे होते हैं कि हर तरह से आज़ाद था, उतना जितना मैं जानता था। मेरी माँ की झोपड़ी के पास खेतों में दौड़ने की आज़ादी थी उनके पास, मेरे गाँव में बहने वाले स्वच्छ झरने में तैरने की आज़ादी थी, तारों के नीचे भुट्टा सेकने की आज़ादी थी और धीमे धीमे चलते हुए बैलों की जोड़ी पीठ पर सवारी करने की आज़ादी थी। वो ये सब बताते हैं कि मेरे पास इतनी सारी आज़ादी थी। As long as I.
As long as I obeyed my father and abided my by the custom of my tribes, I was not troubled by the law of man or God. तो बताते हैं जब तक मैं अपने पिता की आज्ञा मानता रहा और मेरे कबीले के रीति रिवाजों से बंधा रहा, मुझे इंसानों या ईश्वर के बनाए नियमों से कोई परेशानी नहीं हुई। तो वो ऐसा बताते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं। It was only when I began to learn that my boyhood freedom was illusion when I discovered as a young man that my freedom had already been taken from me. तो बताते हैं कि जब तक वो अपने पिता विता के अंदर थे तब तक उन्हें कुछ भी परेशानी नहीं होती थी, लेकिन जब जब मैं यह मैंने तब जाना जब मुझे यह ज्ञान हुआ प्रारंभ में कि मैं बचपन में आज़ाद जो थी वो मेरा एक भ्रम था, लेकिन जब मैं युवा होने लगा तो जब मैं युवा होने लगा तो जाना कि मेरी आज़ादी मुझसे पहले ही छीनी जा चुकी थी। वो ऐसा बता रहे हैं। That I began to hunger for it, तब मुझे इस आज़ादी की भूख पैदा हुई। At first as a student I wanted freedom only for myself, the transitory freedom of being able to stay out at night. तो बता रहे हैं जब मैं बा, बालक था, तब विद्यार्थी था, मैं केवल मेरे स्वयं के लिए आज़ादी चाहता था, स्थायी आज़ादी बिना रोके टोके के रात में बाहर जाने की, जो मुझे पसंद था। उसके बाद आगे देखते हैं। I please and go where I choose, जहाँ मैं वहाँ जाना चाहता था जहाँ पे मुझे पसंद था। Later as a young man in Johannesburg I yearned for the basic and honourable freedom of achieving my potential, of earning my keeps, to marrying and having a family, the freedom not to be obstructed in a lawful life. तो बताते हैं कि बाद में जोहान्सबर्ग में एक नवयुवक के रूप में मैंने अपनी क्षमताओं को प्राप्त करने, आजीविका कमाने, शादी करने और पारिवारिक परिवार बनाने की मौलिक और समानात्मक आज़ादी पर जोर दिया। ऐसी आज़ादी जिसमें पूरा न्याय मिले, उन्हें जीवन में कोई भी बाधा उत्पन्न ना हो, वो सारा कुछ अपने मन से कर सके। तो वो ऐसा बताते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग। But slowly saw that not only was I not free but my brothers and sister were not free. लेकिन तब मैंने धीरे धीरे यह जाना कि केवल मैं ही नहीं था जो आज़ाद नहीं हूँ, बल्कि मेरे भाई और बहन भी आज़ाद नहीं थे। उसके बाद I saw that it was not just my freedom that was threatened but the freedom of everyone who looked like I did. तो बताते हैं मैंने देखा कि केवल मेरी आज़ादी को ही नहीं छीना गया है, बल्कि जो मेरे जैसा दिखता है उन सभी की आज़ादी को छीना गया है, छीन ली गई है। यह तब हुआ जब मैं अफ्रीका छीन लिया गया है। That is when I joined the African National Congress and that is when the hunger for my own freedom become the greater hunger for the freedom of my peoples. तो बताते हैं कि ऐसा तब हुआ जब अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस में मैं शामिल हुआ और तब मेरी आज़ादी की भूख बढ़कर मेरे लोगों की आज़ादी की भूख में बदल गई। आगे बढ़ते हैं हम लोग। It was this desire for the freedom of my people to live their lives and dignity and self-respect that animated my life, that transformed a uh, frightened young man into a bold one, that drove a law abiding attorney to become a criminal, that turned a family loving husband into a man without a home, uh, that forced a life loving man to live like a monk. तो इसमें बताया जा रहा है कि इस इच्छा ने जिसने, जिसमें मैं अपने लोगों को पूरे सम्मान और इज्जत के साथ जीवन जीने की आज़ादी चाहता था, मेरा जीवन बदल दिया। इस इच्छा ने एक डरे हुए डरपोक नवयुवक को बदलकर बहादुर बना दिया, जिसने एक कानून का पालन करने वाले को क्या बना दिया, क्रिमिनल बना दिया, और जिसने एक परिवार को प्रेम करने वाले पति को बिना घर के बना दिया, मतलब बेघर बना दिया, जिसने जीवन में प्रेम करने वाले व्यक्ति को साधु जैसा जीवन जीने के लिए मजबूर कर दिया। तो ये बता रहे हैं कि जब मेरे अंदर freedom की इच्छा जागृत हुई तो उनके साथ साथ ऐसे बदलाव हुए थे। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग। I am not more virtuous, self sacrificing than the next man, but I found that I could not even enjoy the poor and limited freedom I was allowed when I knew my people were not free. तो वो बता रहे हैं कि कि मैं किसी दूसरे व्यक्ति से ज़्यादा गुणवान गुणवान या आत्मज्ञान करने वाला व्यक्ति नहीं हूँ, लेकिन मैंने पाया है, पाया कि मैं, मुझे मिली हुई कम और सीमित आज़ादी का भी आनंद नहीं ले सकता हूँ। क्योंकि वो बता रहे मैं कोई ज्ञानी या फिर गुणवान व्यक्ति नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मेरे पास जो थोड़ी बहुत आज़ादी है मैं उसका आनंद नहीं ले सकता हूँ जब तक मैं यह जानता हूँ कि मेरे जो लोग हैं वो आज़ाद नहीं हैं। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग, आज़ाद नहीं है। Freedom is indivisible, the chain on any one of my people were the chain on all of them, the chain on all of my people were the chain on me. तो ये बता रहे हैं कि आज़ादी अविभाजित है, बल्कि आज़ादी सभी के लिए है। मेरे लोगों में से किसी एक की भी बेड़िया, किस, जैसे कि किसी पर बेड़िया का मतलब है कोई स्वतंत्र नहीं है, कोई जैसे कि कैद में है तो उससे बेड़िया से मतलब है। तो बता रहे मेरे जैसे जो लोग हैं उनमें से किसी एक पे भी बेड़िया, उन सभी पर बेड़िया थी और उन सभी पर बेड़िया मुझ पर बेड़िया थी। वो ऐसा बता रहे हैं कि जैसे कि कोई एक नहीं आज़ाद है, इसका मतलब सब नहीं आज़ाद है, और सब नहीं आज़ाद है तो मैं भी नहीं आज़ाद हूँ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। I knew that the oppressor must be liberated just as surely as the oppressed. तो बता रहे हैं कि मैं जानता था कि दमनकर्ता को भी उतना ही आज़ादी चाहिए जितनी कि दमन होने वाले व्यक्ति की को चाहिए। मतलब कि दमनकर्ता का मतलब जो उनसे आज़ादी छीन रहा है। तो बताते हैं जो हमसे आज़ादी छीन रहा उसे भी आज़ादी चाहिए जितने की आज़ादी हमें चाहिए। A man who takes away another man's freedom is a prisoner of heart hatred. He is locked behind the bar of prejudice and narrow mindedness. तो बता रहे एक व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति की आज़ादी छीनता है वह नफ़रत का कैदी बन जाता है। वह पूर्वाग्रह और संकुचित मानसिकता की सलाखों के पीछे कैद हो जाता है। मतलब कि उसकी जो मेंटालिटी होती है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो वो ऐसा बता रहे हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। I am truly free if I am taking away someone else's freedom, just as surely as I am not free when my freedom is taken from me. The oppressed and the oppressor like alike are robbed of their humanity. तो वो बता रहे हैं यदि मैंने किसी अन्य व्यक्ति की आज़ादी को छीना है तो मैं वास्तविक रूप से आज़ाद नहीं हूँ। जैसे कि मेरी आज़ादी छीन लिए जाने पर मैं आज़ाद नहीं हूँ। दमन होने वाला और दमन दोनों दमन करने वाला दोनों ही एक समान रूप से छीन ली जाती है। उनकी आज़ादी दोनों की ही एक समान रूप से छीन ली जाती है। तो ये ऐसा बताया जा रहा है इस लेसन में। तो आई होप आपको ये लेसन समझ में आया होगा। और अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। थैंक यू, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।